नमस्कार दुस्तों क्लासेट महरस्टा स्टेट बोर्ड माथेमाटिक्स चाप्टर नुम्बर पिप्टीन एरिया उसमें अभी इससे जो पहले वीडियो हुआ है उसमें हमने एरिया अप्ट्रेक्गल का फर्मुला जो यहाँ पे आपको दिख रहा है स्क्रेन पे यह हमने लिया था फिर हिरोंस फर्मुला हमने एक्स्प्लेन किया था हिरोंस फर्मुला में अगर ट्रेंगल के तीनो साइड अगर दी गई हो तो हमें एरिया अप्ट्रेंगल फाइंड करने आता है तो अगर suppose तीनो साइडिस की लेंद A, B, C है तो हमें सेमी पेरिमेटर find करनी है S is equal to A plus B plus C divided by 2 और area of triangle का formula use करना है square root of S into S minus A, S minus B into S minus C A, B, C triangle की तीनो साइडिस हैं और S is semi perimeter और जो practice it 15.4 का question number 1 था वो हमने मतलब solve किया ही था थोड़ा सा last जो part था वो रह जाता वो हम पहले यहाँ पे explain करेंगे तो देखे practice it 15.4 का question number 1 क्या था sides of a triangle are 4.5, sorry 45 cm 39 cm 42 cm find it seria तो तीनो जो sides हैं वो हमें a, b, c लेना है तो semi perimeter yes की value a plus b plus c divided by 2 तीनो साइडिस की addition divided by 2 तो yes is equal to तीनो की addition 126 divided by 2 मतलब 63 तो yes की value आगे 63 अब area of triangle find करना है तो square root of yes into s minus a s minus b s minus c formula यूज़ करके हमें यहाँ पे yes की value a की value b की value हमने यहाँ पे और c की value यहाँ पे substitute की थी फिर 63 into subtraction करके हर bracket को अब multiply करना था तो यहाँ पे 63 के हम prime factor find कर लिए है 3 into 3 into 7 18 के prime factors 2 into 3 into 3 अब 21 के भी prime factor find करना है 3 into 7 into 24 के prime factor 2 into 2 into 2 into 3 2 into 2 4 4 into 2 8 8 into 3 20 24 तो आप यहाँ पे जितने भी prime factors आगए उन्हें सभी में है दो दो के pair हमें find करने है देखिए 3 तीन तीन दो बार तो इन दो के बदले में एक 3 square root के बार लिखना है multiplied by फिर यहाँ पे एक 7 यहाँ पे एक 7 इन दोनो 7 के बदले में एक 7 square root के बार लिखना है फिर 3 तीन के बदले एक 3 square root के बार फिर यहाँ पे 2 2 के बदले में एक 2 square root के बार यहाँ पे टू और यहाँ पे टू इन दोनों टू के बदले में एक टू स्कुरूट के बाहर अब जिनकी पेर यहाँ पे नहीं बनी त्री और त्री इन दोनों के बदले में एक त्री स्कुरूट के बाहर अब जिनकी पेर अगर नहीं पढ़ रही हैं मतलब दो की पेर नहीं करना होगा तो अब आप इंसे भी का मुल्टिप्लिकेशन करेंगे तो यह 756 आता है तो 756 मुल्टिप्लाइब कैसे करना है त्री इंटू टू सुरी 7 इंटू 3 21 इंटू 3 63 मुल्टिप्लाइड बाय 2 इंटू 3 6 इंटू 2 12 12 से 63 को मुल्टिप्लाइड करेंगे 12 3 जा 36 बारो 3 12 6 जा 72 प्लस 3 75 756 सेंटिमेटर स्क्वेर यह वा ट्रैंगल का इरिया जिस ट्रैंगल की तीनो सैट्स 45, 39 और 49 सेंटिमेटर है तो यहाँ पर क्वेशन नमबर 2 दिया गया है लुके अट दे मेजर शोन इन दे अड़िशन फिगर एंट फैंड दे एरिया अब दे कोड्रलाटल पी क्यारेस इस कोड्रलाटल का जो एरिया है वो हम नेक्स्ट वीडियो में फैंड करेंगे उससे पहले इस वीडियो में क्वेशन नमबर 3 स्वाल करेंगे पहले हम क्वेशन नमबर 3 फिर बाद में क्वेशन नमबर 2 स्वाल करेंगे क्योंकि मुझे 10 से 11 मिनिट का एक वीडियो बनना होता है 10 से 15 बारा के बीच में तो एड़िस्मेंट के वज़े से ये मतलब क्वेशन हमें पहले लेने पड़ रहा है क्योंकि क्वेशन नमबर 2 को ही 10 मिनिट लगने आले हैं आके लिए तो अब ये 5 मिनिट तक तो हो चुके है 15 मिनिट का वीडियो बन जाएगा तो अब हम ये कुशन जो है वो 5 मिनिट में हो जाएगा तो ये 10 मिनिट तक हो जाएगा तो इसलिए हम क्वेशन नमबर 3 पहले ले रहे हैं अब ये रीजन है दूसरा कोई और नहीं है अब देखें कुशन नमबर 3 का है सब मेजर्स आर गिवन इंद एडिसेंट फिगर फाइंड दे एरिया अब कॉटरिलाटरल ABCD ABCD इस कॉटरिलाटरल का एरिया फाइंड करना है और यहाँ पे मेजर्मेट्स दिये गए है तो अब हम यहाँ पे कॉटरिलाटरल ABCD में क्या क्या है देखें यहाँ पे एक ट्रेंगल है और यहाँ पे एक ट्रेंगल है जिनका हम एरिया अलग-अलग तरीके से फाइंड कर सकते हैं कि यहां पर जो ट्रेंगल है सब्स यह जो पार्ट है वो नहीं है तो यहां पर एक ट्रेंगल बनेगा तो इस ट्रेंगल में बेस और हाइट हमें दी गई है तो इस ट्रेंगल का एरिया हम फाइंड कर सकते हैं फिर यह जो यह पार्ट है वो नहीं है ऐसा हम कंसिडर करेंगे तो यहां पे जो ट्रेंगल है वो राइट एंगल ट्रेंगल है तो एक साइड बेस होगी तो दूसरी हाइट होगी राइट एंगल ट्रेंगल में क्या होता है यहां पे 90 रिगर का एंगल एक साइड बेस तो दूसरी साइड हाइट होती है जा फिर यह बेस होगा तो यह बाय टू बेस इन ट्वाइट यह यूज़ करना है तो A, D, B तो हमें लिखना है इन ट्रेंगल A, D, B A, D, B इस ट्रेंगल में एंगल B, A, D B, A, D जो एंगल है वो 90 डिगरी का है तो इसलिए यह राइट एंगल ट्रेंगल हुआ तो AD base तो height AB होगी तो यहाँ पे area of triangle ADB is equal to 1 by 2 area of triangle ADB is equal to 1 by 2 base into height अब base AD हम लें तो height होगी AB तो यहाँ पे होगा 1 by 2 into AD जो base है वो 9 into AB height 40 अब 2 से 40 को divide करो 20 into 9 180 meter square यहाँ पे meter में units है तो meter square में area होगा तो 180 meter square इस triangle का area आएगा ADB का अब हमें area find करना है triangle DCB इस triangle का अब इस triangle का जो area है उसके लिए base BC होगा और height BT होगी तो हम यहाँ पे area of triangle BDC या फिर BCD हम लेंगे area of triangle BCD area of triangle BCD is equal to 1 by 2 into base देखिए base है CD और height है BT तो CD into BT अब यहाँ पे 1 by 2 into CD base base की जो length है वो है 60 और height है 13 तो 60 into 13 तो यहाँ पे होगा 1 by 2 into 2 से हम divide करेंगे तो 2 30 जा 60 13 3 जा यहाँ पे 1 by 2 लिखने के अब जरूत नहीं है 13 30 39 यहाँ का 10 390 मिटर स्क्वेर अब जो triangle BCD है और ADB है इन दोनों triangle के area के हम अगर addition करते हैं तो पूरे हमें quadrilateral का area मिल जाएगा तो area of quadrilateral ABCD is equal to हमें लिखना है area of quadrilateral ABCD is equal to area of triangle अब यह area लिखने की method है ए लिखेंगे इन ब्रैकेट तो area होगा area of quadrilateral ABCD is equal to area of triangle ADB area of triangle ADB plus area of triangle BCD तो हम यहाँ पे लिखेंगे area of triangle ADB plus area of triangle BCD तो area of triangle ADB ADB का area हमने यहाँ पे find कर लिया है ADB का 180 meter square तो 180 plus 390 इन दोनों के हमें हैं यहाँ पे addition करने पड़ेगी तो 180 plus 390 हमें addition करते हैं तो यहाँ पे 0 8 plus 9 17 को एक बारो लेना है एक क्यारे लेना है 3 plus 2 5 तो यहाँ पे होगा 570 meter square तो 570 meter square इस quadrilateral का area जो है वो आएगा तो इस वीडियो में इतना है दोस्तों जो question number 2 है वो हमें next video में explain करना है यह solve करना है तो आप सभी का video watch करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद